तो हम लोग को कैसे पता चलेगा कि ठीक है, तो इसके लिए हम लोग दो नेस्लर सिलेंडर लेंगे, वन we will mark as और बनाएगा क्या, lead dithizone complex in presence of chloroform and ammonia. और ये lead, so I will show you how my notes look like और आप कैसे उससे डाउनलोड कर सकते हैं, किस तरह से आंसर लिखने में आपको ज़्यादा मार्क्स। उसके बाद में chloroform लेयर में कोई भी Lead नहीं होगा। Hello everyone, good evening and welcome back to MedicoPharma Lecture once again. तो आप लोग की स्टडी कैसे चल रही है? जाहिर सी बात है, because of this corona pandemic most of your study has been hampered. फिर भी मैं आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि अभी के सिचुएशन में आप सेफ रहिए और अपना स्टडी का भी ख्याल रखिए। Okay, so today we are going to discuss about limit test for lead, जो कि फार्मास्यूटिकल इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री से लिया गया है और स्पेशली ये जो टॉपिक है ये 1stSmesterBpharm के लिए है, लेकिन ये उनके लिए भी यूजफुल है जिनके सिलेबस में ये टॉपिक इंक्लूडेड है। ठीक है, इससे पहले कि हम लोग कुछ डिस्कस करें, मैं अपना परिचय देना चाहूँगा उनके लिए जो मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हुए हैं। तो मेरा नाम है सुनील कुमार शाह एंड, uh, बस इतना ही। <laughs> ओके, सो आप लोग एंड तक मेरा साथ दीजिएगा क्योंकि at the end I am gonna share you my notes. Okay, so I will show you how my notes look like. ठीक है, इसी तरह से दिखेगा और आप कैसे उससे डाउनलोड कर सकते हैं। और दूसरी चीज़, मैं आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स दूंगा कि एग्जाम में कैसे लिखा जाए और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस चैप्टर से और किस तरह से आंसर लिखने में आपको ज़्यादा मार्क्स मिलेगा। ओके, तो चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। ओके, सो आप में से बता सकते हैं कि Lead किस टाइप का impurity है? What type of impurity is the lead? Okay, most of you might have thought that ये टॉक्सिक impurity है, जो कि एब्सोल्युटली राइट है। और ये जो impurity है it can cause death even when taken once on short period of time. ठीक है, तो ये वाकई बहुत ज़्यादा टॉक्सिक impurity है। Okay, and if this impurity is present in our pharmaceutical preparation या ingredients, then what type of problem it is going to cause? ये अगर हमारे pharmaceutical preparation में हो या हमारे pharmaceutical ingredients में हो तो क्या-क्या प्रॉब्लम कर सकता है? तो ये क्या करेगा, it can decrease therapeutic value of drug. जो therapeutic value of drug होती है उसको ये क्या करेगा, डिक्रीज कर देगा। दूसरा, it can create और arises technical problems during drug formulation. तो जब भी आप drug formulation कीजिएगा उस समय ये impurity अगर होगा उसमें तो ये इंटरेक्ट करेगा आपके एक्सिपिएंट से और उसका formulation में ट्रबल क्रिएट करने लगेगा। ठीक है, और ये तीसरा जो है, अच्छा ये सिंबल है, क्या आप बता सकते हैं ये क्या हो सकता है? या it will cause toxicity. ठीक है, okay, so because of these problems we generally try to exclude this impurity from our pharmaceutical preparation. लेकिन क्या होता है कि practically it is very very difficult. So बहुत सारे Pharmacopoeia जो हैं उन्होंने एक परमिसिबल लिमिट दिया हुआ है कि इस लिमिट के भीतर ही रहना चाहिए ये impurity. अगर उस परमिसिबल लिमिट से अगर बियॉन्ड है या ज्यादा है then we are not going to accept that pharmaceutical preparation और sample और ingredient whatever it is. Okay, as for example Indian Pharmacopoeia has fix a permissible limit of 5 to 25 parts per million. तो इसका मतलब 5 to 25 parts पर मिलियन होना चाहिए Lead impurity is allowed. अगर 25 पार्ट्स पर मिलियन से ज्यादा है तो हम लोग उसको यूज नहीं करेंगे। ओके, तो हम लोग को कैसे पता चलेगा कि whether this impurity is within that permissible limit और बियॉन्ड दैट? तो इसके लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, limit test करना पड़ेगा। That is why limit test is needed for our pharmaceutical preparation. ठीक है, तो हम लोग इसको कैसे डिफाइन करेंगे, so how we are going to define it. So हम लोग लिख सकते हैं limit test for lead is defined as qualitative and semi-quantitative test designed to detect the limit of lead impurity in pharmaceutical preparation as specified in pharmacopoeia. ठीक है, now we will discuss about principle involved in limit test for lead. ठीक है, तो इसके लिए हम लोग दो नेस्लर सिलेंडर लेंगे, one we will mark as sample और दूसरे को हम लोग क्या मार्क करेंगे, स्टैंडर्ड नेस्लर सिलेंडर। ठीक है, और सैंपल नेस्लर सिलेंडर में हम लोग क्या करेंगे, वी विल ऐड सैंपल। ठीक है, और इसमें Dithizone इन chloroform को भी ऐड करेंगे। ठीक है, अब आ जाइए हम लोग स्टैंडर्ड नेस्लर सिलेंडर में, जिसमें हम लोग क्या करेंगे, standard lead nitrate को ऐड करेंगे। ठीक है, और ये जो Dithizone इन chloroform है उसको भी हम लोग इसमें ऐड करेंगे। इसके बाद एमोनिया जो है उसको हम लोग क्या करेंगे, सैंपल नेस्लर सिलेंडर में as well as standard Nessler cylinder में भी ऐड करेंगे। ठीक है, अब ध्यान दीजिए सैंपल नेस्लर सिलेंडर में अगर सैंपल में Lead impurity है वो Dithizone से रिएक्ट करेगा और क्या बना देगा, Lead dithizone complex बनाएगा। किसके प्रेजेंस में, chloroform के प्रेजेंस में और एमोनिया के प्रेजेंस में। और ये जो Lead dithizone complex है ये रेड पर्पल कलर देगा, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, सैंपल कलर बोलेंगे। अब आ जाइए स्टैंडर्ड नेस्लर सिलेंडर में, तो हमारे Lead nitrate में ऑलरेडी क्या होता है, Lead होता है। तो वो जो Lead होता है पीबी, जिसको प्लम्बस बोलते हैं, वो रिएक्ट करेगा Dithizone से और बनाएगा क्या, lead dithizone complex in presence of chloroform and ammonia. और ये Lead dithizone complex क्या देगा, रेड पर्पल कलर देगा, जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, स्टैंडर्ड कलर बोलेंगे, क्योंकि ये standard lead nitrate से प्रोड्यूस किया गया है इसीलिए। ठीक है, और ये जो सैंपल कलर प्रोड्यूस हुए हैं और स्टैंडर्ड कलर प्रोड्यूस हुए हैं, इनको हम लोग क्या करेंगे, कंपैरिजन करेंगे। That is the principle behind limit test for lead. तो इसको हम लोग कैसे लिखेंगे, तो इसको हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं कि the principle behind limit test for lead is based upon the reaction between lead ion and dithizone in chloroform to produce red colored lead dithizone complex in alkaline media. ठीक है, thus produced sample color is compared with that of a standard color which is produced by a specific quantity of standard lead nitrate under same reaction condition. ठीक है, तो ये हमारा क्या हो गया, प्रिंसिपल हो गया। तो आपको एग्जाम में इसी तरह से लिखना है।
Now will see the reaction involved in limit test for lead. तो Lead में जो reaction कैसे होंगे उसके बारे में हम लोग देखेंगे। तो पहले हम लोग लिखेंगे sample reaction. So in this we are going to see a handmade video, ठीक है। तो that is Pb plus two, that is lead, it will react with two molecule of dithizone. तो ये जो मोलिकुलर स्ट्रक्चर है Dithizone का है, और ये दोनों साइड में क्या होगा, रिंग होगा। तो इसको जब हम लोग प्रोडक्ट लिखेंगे, okay, that is lead dithizone का कॉम्प्लेक्स को, तो उसमें हम लोग क्या करेंगे, मॉलिक्यूल बनाएंगे। देखिए यहाँ पे एन लिखना है, एच नहीं लिखना है, कंपेयर कर लीजिए और यहाँ पे रिंग दे दीजिए। डाउन में जाइए, पूरा सेम, अ, जैसा है वैसे ही you have to write, okay, but up side hydrogen नहीं लिखिएगा। और दूसरा जो मॉलिक्यूल होगा जस्ट फ्लिप कर दीजिए, मतलब ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर, ओके। सो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, नीचे वाला नाइट्रोजन, उसके उधर बेंजीन रिंग होगा, जो रिंग है वो रिंग होगा, और यहाँ पे double bond N, carbon double bond S, यहाँ पे एन एच होगा, यहाँ पे एन होगा, ठीक है। वो यहाँ पे एच नहीं छोड़ देना है क्योंकि हमने पहले ही बोला है उसको छोड़ देना है, ठीक है। अब बीच में क्या कीजिएगा, सेंटर पे आप लिखिए lead, okay, that is PB, और यहाँ पे जो नाइट्रोजन जिसमें से हाइड्रोजन गायब हुआ था, निकल गया था, that will go outside and it will make bond with lead, okay. तो दूसरे मॉलिक्यूल से भी बना दीजिए। और ये जो दूसरा नाइट्रोजन है जिस पे लोन पेयर है, लोन पेयर दोनों नाइट्रोजन पे होंगे, जो ये दोनों नाइट्रोजन पे जो लोन पेयर है ये क्या करेगा, कोऑर्डिनेट बना देगा, और ये हो गया आपका Lead Dithizone complex. और इसके साथ साथ क्या बनेगा, टू एच प्लस। तो इसका नाम लिखते हैं, this is lead ion in sample, this is dithizone, dithizone, this is lead dithizone complex. ये तो क्या हो गया, प्रोटॉन हो गया। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, chloroform एंड अमोनिया, ठीक है। तो ये हो गया हमारा सैंपल रिएक्शन। अब आइए हम लोग स्टैंडर्ड रिएक्शन को देखेंगे, okay. So how we can write standard reaction, तो इसके लिए भी एक हैंडमेड वीडियो है, ओके। सो यहाँ पे भी रिएक्शन सेम रहेगा, लेकिन यहाँ पे जो पहले सैंपल रिएक्शन में Lead लिखे थे उसके बदले पे यहाँ पे Lead nitrate होगा, ठीक है। और वैसे ही दो मॉलिक्यूल ऑफ Dithizone बनाएंगे, S double bond C N H, N H ऊपर रिंग, फिर N H, N double bond N ring. और इधर भी हम लोग क्या करेंगे, पहले की जैसे ही बनाएंगे, लेकिन उस नाइट्रोजन पे फिर से क्या रहेगा, हाइड्रोजन नहीं रखेंगे, ठीक है। और दूसरा मॉलिक्यूल अपोजिट डायरेक्शन में बनाएंगे, ठीक है। और ये रहा, फिर यहाँ पे इस नाइट्रोजन पे भी हाइड्रोजन गायब करेंगे और बीच में Lead लिखेंगे, यहाँ पे बॉन्ड बनाएंगे और यहाँ पे कोवैलेंट बॉन्ड बनाएंगे ये लोन पेयर से, और plus two H N O three जो कि हमारा नाइट्रिक एसिड है, ओके। तो यहाँ पे नाम लिखते हैं standard Lead nitrate, ये हो गया Dithizone, ये हो गया हमारा chloroform एंड अमोनिया के प्रेजेंस में होगा, ये क्या हो गया Lead Dithizone complex, जो कि हमारा स्टैंडर्ड कलर प्रोड्यूस करेगा, और ये नाइट्रिक एसिड हो गया, ठीक है। तो ये हो गया हमारा standard reaction. Now we will discuss about the procedure. Okay, so इसका जो प्रोसीजर है वो हमारे Sulphate Limit Test और क्लोराइड limit test की तरह नहीं है। यहाँ पे जो सैंपल सॉल्यूशन जो होगा उसको सेपरेटली प्रिपेयर करना पड़ेगा और स्टैंडर्ड सॉल्यूशन होगा उसको सेपरेटली प्रिपेयर करना पड़ेगा। तो पहले देखिए सैंपल सॉल्यूशन का प्रिपरेशन कैसे करते हैं। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, तो इसके लिए हम लोग एक सेपरेटिंग फनेल लेंगे जिसमें हम लोग specific amount of sample solution prepared as directed in Indian Pharmacopoeia that is IP उसको ऐड करेंगे स्पेसिफिक अमाउंट। उसके बाद में six M L of ammonium citrate plus two M L of hydroxylamine hydrochloride को ऐड करेंगे। ओके, और ये ऐड करने के बाद में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इसमें देखिए ये हमारा सॉल्यूशन हो गया। यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, two drops of phenol red indicator को ऐड करेंगे, ठीक है, मैं बाद में बताऊंगा क्यों। इसके बाद में we will add ammonia to make the media alkaline. So हम लोग कैसे पता चलेगा कि ये मीडिया अल्कलाइन हो गया है, तो जब भी हम लोग अमोनिया रखेंगे और जब ये मीडिया अल्कलाइन होगा तो ये जो फेनोल रेड इंडिकेटर जो हम लोग ऐड किए हैं वो कलर चेंज करके सॉल्यूशन को रेड बना देगा। और ये रहा हमारा Lead impurities. ओके, इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, add two M L of potassium cyanide, ठीक है, और ये जो हमारा रिजल्टिंग सॉल्यूशन बनेगा उसको हम लोग क्या बोलेंगे, अल्कलाइन सॉल्यूशन या एक्वस अल्कलाइन सॉल्यूशन। तो ये जो हमारा एक्वस अल्कलाइन सॉल्यूशन है इसको हम लोग क्या करेंगे, एक्सट्रैक्ट करेंगे five M L portion of dithizone in chloroform जो ग्रीन कलर का होता है उसे हम लोग क्या करेंगे, एक्सट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। तो एक्सट्रैक्शन कर, करेंगे तो क्या होगा, then what will happen कि ये जो chloroform लेयर है वो डाउन चला जाएगा, it will go down and aqueous layer will be on the top side. Okay, तो हमारे एक्वस लेयर में Lead impurity है that is Pb. So during extraction ये जो Lead impurity है Pb, it will migrate, ये क्या कहाँ चला जाएगा, chloroform लेयर में शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो हम लोग इसका नाम लिखेंगे, this is aqueous layer and this is chloroform layer या और Dithizone लेयर। तो जब ये जो chloroform लेयर जो ग्रीन कलर का था वो जैसे ही Lead जाएगा तो रेड कलर में चेंज हो जाएगा, ठीक है। और जैसे वो रेड कलर में चेंज हो जाएगा, एक्सट्रैक्शन खत्म हो जाएगा, उसके बाद में इसको हम लोग क्या करेंगे, chloroform लेयर को हम लोग एक बीकर में हम लोग उसको कलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद में जो हमारा एक्वस लेयर है उसको फिर से एक्सट्रैक्ट करेंगे क्योंकि हो सकता है कुछ Lead उसमें अभी भी बाकी हो, ठीक है। तो दूसरी बार भी हम लोग क्या करेंगे, five M L of dithizone in chloroform layer को ऐड करेंगे और ड्यूरिंग this time क्या होगा, जो भी Lead है वो सब chloroform लेयर में चले जाएंगे और उसके बाद में कलर चेंज हो जाएगा, ग्रीन कलर चेंज हो जाएगा किसमें, रेड में, और फिर हम लोग कलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। इसका, इस प्रोसेस को कंटिन्यू करेंगे तब तक जब तक सारे जो हमारे Lead impurity जो थे एक्वस लेयर में वो सारे एक्सट्रैक्ट ना हो जाए, ठीक है। तो कैसे पता चलेगा, जैसे आप करते जाइएगा तो लास्ट में जो chloroform लेयर होगा वो या जो chloroform dithizone in chloroform layer होगा उसका कलर चेंज नहीं होगा और वो ग्रीन का ग्रीन ही रहेगा। इसका मतलब आपका जितना भी Lead impurity था वो सारे एक्सट्रैक्ट हो गए हैं, ठीक है। उन सारे एक्सट्रैक्ट को एक जगह कलेक्ट कीजिए और जिसको हम लोग क्या बोलेंगे, chloroform एक्सट्रैक्ट या Dithizone एक्सट्रैक्ट, और उस एक्सट्रैक्ट को हम लोग क्या करेंगे, एक दूसरा सेपरेटिंग फनल में ट्रांसफर करेंगे, ठीक है। That is now chloroform layer या chloroform एक्सट्रैक्ट। और इसमें हम लोग क्या करेंगे, 30 M L of 1% volume by volume nitric acid को ऐड करेंगे और इस सॉल्यूशन को एक्सट्रैक्ट करना शुरू कर देंगे, ठीक है। So this is aqueous layer और इसको एक्सट्रैक्ट करेंगे हम लोग 30 मिनट के लिए और इसको कीप असाइड करेंगे, ठीक है, सेटल होने के लिए। तो during this extraction chloroform layer से क्या होगा, ये जितने भी Lead हैं वो सारे माइग्रेट होकर एक्वस लेयर में चले जाएँगे, ठीक है। उसके बाद में chloroform लेयर में कोई भी Lead नहीं होगा, then what we have to do, we have to discard that chloroform layer. और जो एक्वस लेयर बच गया है उसको हम लोग एक दूसरा, उसको हम लोग क्या करेंगे, उसको हम लोग एक नेस्लर सिलेंडर में ट्रांसफर करेंगे और उस नेस्लर सिलेंडर में हम लोग और क्या ऐड करेंगे, 5 M L of standard dithizone solution and 4 M L of potassium cyanide, ठीक है। और जब ये ट्रांसफर कर देंगे तो ये क्या करेगा, रेड कलर प्रोड्यूस करेगा जो कि हमारा sample कलर होगा, ठीक है। Now will discuss how to prepare standard solution. तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, specific amount of lead nitrate solution is treated in same manner as sample to get the standard colour, ठीक है। Now will discuss about notes. तो पहला जो नोट है वो use of various reagents in limit test for lead. तो ये Lead limit test में क्यों इतना रिएजेंट्स यूज करते हैं, तो इसका आंसर यह है कि reagent like ammonium citrate, hydroxy amine hydrochloride, potassium cyanide, ammonium cyanide are added to prevent the interference of other impurity in limit test for lead, ठीक है। तो जो भी इंटरफेरेंस है उनको हटाने के लिए ये सारे रिएजेंट्स को हम लोग यूज करते हैं, ओके। दूसरा यह है कि use of ammonia in lead limit test, क्यों हम लोग इसका यूज करते हैं, अमोनिया का यूज करते हैं। So ammonia is added to make the solution alkaline because the extraction of lead dithizone takes place in alkaline media, ठीक है। So to carry out extraction हम लोग क्या करते हैं, अमोनिया को ऐड करते हैं। Now will come to third point, that is use of phenol red indicator in lead limit test. तो इसको मैंने पहले ही बता दिया था कि phenol indicator is added to check whether the solution becomes alkaline upon adding ammonia, कि हम लोग जब अमोनिया ऐड करेंगे उस समय ये मीडिया अल्कलाइन हुआ कि नहीं हुआ, इसको जानने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इन फेनोल रेड इंडिकेटर को यूज करते हैं। तो जब भी मीडिया अल्कलाइन हो जाता है तो इसका कलर चेंज होके रेड हो जाता है, ठीक है। Now will see the comparison, ठीक है। तो इसका कंपैरिजन हम लोग कैसे करेंगे। So the colour produced by sample as well as standard are compared against white background. तो दोनों कलर, जो sample का कलर है और standard का कलर है, उन दोनों कलर को हम लोग क्या करेंगे, व्हाइट बैकग्राउंड के अगेंस्ट में देखेंगे, ठीक है। और results में हम लोग क्या लिखेंगे, तो results में हम लोग लिख सकते हैं if the sample colour is less than that of standard colour then the sample will pass the limit test for lead, या और if the sample colour is more than that of standard colour then Sample will fail the limit test for lead. Okay, so so this much is there in the lead limit test. अब आ जाइए हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करें। तो जनरली इस टॉपिक से डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, जैसे कि write the principle involved in limit test for lead और write the write in brief about limit test for lead, ये फाइव मार्क्स में आता है। दूसरा क्वेश्चन इसी को मॉडिफाई करके देता है, write in detail about principle involved in lead limit test and write the reaction and procedure involved in lead limit test. तो ये दस मार्क का होगा। और तीसरा क्वेश्चन जो पूछता है why ammonia is used in limit test for lead, या ये भी पूछ सकता है why phenol red indicator is used in limit test for lead. तो इसे इसे शॉर्ट क्वेश्चन भी दे सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग को मैं आंसर टिप बताऊंगा कैसे लिखना है। तो पहले जब भी आप आंसर लिखिए so always give a title, कोई भी सुटेबल टाइटल दीजिए, ठीक है। अगर आप लिख रहे हैं लीड लिमिट टेस्ट तो लीड लिमिट टेस्ट का टाइटल दीजिए, ठीक है। उसके बाद में अब in next point what you have to do, you have to give subtitles. जैसे कि इंट्रोडक्शन है तो इंट्रोडक्शन में लिखिए, डेफिनेशन है तो डेफिनेशन में लिखिए, एग्जाम्पल से एग्जाम्पल करके लिखिए, ताकि क्या होगा एग्जामिनर को इजी होगा सर्च करने में और उसको पता चलेगा कि आपने ये सब पॉइंट लिखा है, ठीक है। और तीसरा चीज यह है कि आपका जो आंसर होना चाहिए नाइसली रिप्रेजेंटेड होना चाहिए। इसका मतलब ये नहीं कि आप फैंसी फुल बनाइए, उसमें ड्राइंग करने लगिए, पेंटिंग करने लगिए, वैसा नहीं चलेगा। और उतना ही लिखिए जितना चाहिए, ज़्यादा नहीं लिखना है। Now I will tell you about my study materials. Okay, तो मैं जो स्टडी मटेरियल जो प्रोवाइड करने वाला हूँ वो कम्प्लीटली फ्री है। That will be in PDF format and it is very simple and very easy language. आप इजिली स्टडी कर सकते हैं और quality is very very nice. If you write that you will score maximum marks, ठीक है। So the most important question is how to get this note. Okay, तो इसको कैसे डाउनलोड किया जाए, तो two method is there. Okay, आप हमारे Facebook Group में जाइए, इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां पे ज्वाइन कीजिए और वहां से डाउनलोड कर सकते हैं मैनुअली सर्च करके। या दूसरा तरीका है, जिनको ये पहला मेथड टीडियस लगे वो क्या कर सकते हैं, Instagram में जाएं, इसका भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है MedicoPharma Lectures में, वहां पे आप जाइए और अपना ईमेल आईडी जो है सब्जेक्ट के साथ सेंड कर दीजिए, ताकि मैं आपको मेलिंग लिस्ट में रख दूंगा for that particular subject and you will get the notes every time whenever I am posting any video. So with this we came to the end of this lecture. और आपको ये वीडियो कैसे लगा, ठीक है, आपको whether it was useful और नॉट, आप प्लीज कमेंट करके मुझे बताइए, and what improvement is needed please specify, ठीक है, उसको भी आप बताइए। Okay, and kindly subscribe my channel. And अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो एक थम्स अप दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। And thank you, thank you very much.